Hello everyone, welcome to IDEAL Coaching. This is Krishnakant Singh Bundela. Macro economics में ग्रोथ मॉडल पार्ट टू हम कर रहे हैं और इसमें ये पार्ट एट है। इसमें हम KALDOR के STYLIZED FACTS को डिस्कस करने वाले हैं। ये एक एपिसोडिक एक्सप्लेनेशन है, अगर इसके पहले वाले वीडियोस आपने नहीं देखे हैं तो जरूर देख लीजिए, क्योंकि इसके बाद जो हम करने जा रहे हैं वो सब उसमें काम आएंगे। KALDOR के STYLIZED FACTS के बारे में जानने से पहले हमको ये समझना ज़रूरी है कि STYLIZED FACTS होता क्या है। एक्चुअली ये एक तरीके के फैक्ट हैं जो यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है। यूनिवर्सल ट्रुथ नहीं है मतलब ऐसा होता ही है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, मगर ये फैक्ट हैं, कुछ पर्टिकुलर डेटा के हिसाब से ये निकाले जाते हैं। जैसे education significantly raises life time income. अगर कोई पढ़ाई करता है तो जीवन भर के लिए पैसा कमा सकता है, लाइफ टाइम इनकम उसकी बढ़ जाती है, ऐसा एक फैक्ट है। ठीक है, ECONOMICS में फैक्ट क्या बोल सकते हैं हम? जो भी एडवांस्ड इकोनॉमीज हैं, बड़े-बड़े कंट्रीज हैं, उनकी जो रियल जीडीपी ग्रोथ है वो फ्लक्चुएट करती है in a recurrent but irregular fashion. मतलब वो बार-बार फ्लक्चुएट होती है मगर पता नहीं रहता कि कब गिरेगी कब उठेगी। ऐसी कोई भी फैक्ट हो सकते हैं, उसको हम बोलते हैं STYLIZED FACTS. ऐसे ही KALDOR ने भी कुछ कैलकुलेशंस किए थे, उन्होंने जो डेटा लिया था उसके हिसाब से उनने इनको STYLIZED FACTS का नाम दिया और ये बताया कि जब भी कोई ECONOMIC GROWTH थ्योरी बनाता है तो ये STYLIZED FACTS उसके बहुत काम आएंगे। इसका वर्णन इन्होंने 1957 में जो अपना पेपर लिखा था उसमें भी इन्होंने किया था, उसमें सारे एजम्पशंस को उन्होंने बताया था। एक्चुअली हुआ ये था कि अमेरिका के कुछ उन्होंने डेटा कलेक्ट किए थे और उसके बेसिस पर यह पता लगाया था कि अगर ग्रोथ रेट होती है आउटपुट की पर लेबर आवर्स के हिसाब से तो वो लंबे पीरियड के लिए कांस्टेंट रहेगी। ऐसे ही जो कैपिटल स्टॉक है उसका ग्रोथ रेट कांस्टेंट रहेगा लेकिन लेबर फोर्स के ग्रोथ रेट से ज़्यादा होगा, यानी कि कैपिटल लेबर रेशियो चेंज होता रहेगा, बढ़ता रहेगा लंबे समय के लिए, मतलब आने वाले टाइम के लिए। ऐसे ही ग्रोथ रेट कैपिटल स्टॉक का भी और ग्रोथ रेट रियल आउटपुट का भी, ये दोनों बराबर रहेंगे, यानी कि कैपिटल आउटपुट रेशियो कांस्टेंट रहेगा। इसके बाद जो प्रॉफिट रेट है, यानी कि profit to the capital, profit capital ratio है, ये भी कांस्टेंट रहेगा लंबे टाइम के लिए। ये चारों तो उन्होंने एक स्टेडी ग्रोथ को रिप्रेजेंट करने के लिए बताया कि अगर कोई इकोनॉमी में ग्रोथ हो रही है तो ये चारों उसमें काम आएंगे। फिर फिफ्थ उन्होंने ये बताया कि ग्रोथ रेट आउटपुट का पर मैन के हिसाब से चेंज होता है कंट्री टू कंट्री, और, और वो इकोनॉमीज जिनका प्रॉफिट शेयर ज़्यादा होता है तो वो इन्वेस्टमेंट भी उसी हिसाब से ज़्यादा करती हैं। तो इसमें फिफ्थ और सिक्स्थ वाला तो कंट्री टू कंट्री और इकोनॉमीज पर डिपेंडेंट है, लेकिन ये जो चार हैं ऊपर के, ये थ्योरीज में काम आते हैं, ग्रोथ थ्योरीज में। तो इन चारों पर उनको जो फैक्ट्स मिले थे वो बताया गया है, और ये मैंने एम एल जिंगन से लिया है, अच्छी बुक है मगर उतनी भी अच्छी नहीं है कि आप पूरे पूरे इसके लिए डिपेंडेंट हो जाएं। इसके पहले वाला वीडियो अगर आपने नहीं देखा हो तो थोड़ा देख लीजिए, थोड़ा उससे आपको सहायता मिलेगी। The growth rate of real output per man hours is fairly constant over long periods of time. क्या मतलब है इसका? Growth rate of real output. USA में 1970 और 1980 के बीच का डेटा जब कैल्डोर ने लिया तो देखा कि ग्रोथ रेट लेबर का 1.5% पर एनम है, यानी कि कांस्टेंट है ग्रोथ रेट। हर साल की जो ग्रोथ है लेबर की वो 1.5% है, कांस्टेंट है। इसके अलावा ग्रोथ रेट जो आउटपुट की है, यानी जितना भी उत्पादन होता है, प्रोडक्शन होता है, उसकी ग्रोथ कितनी है लेबर प्रोडक्टिविटी के हिसाब से, वो देखिए इन्होंने 1970s में 3.5% थी और 1980s में ये हो गई थी 2.5%। तो ये तो कम हो गई। और यहां क्या लिखा है, the growth rate of real output per man hour is fairly constant. यहां तो ये घट गई, 3.5% से 2.5% हो गई। लेकिन और इस पे इन्वेस्टिगेशन किया गया तो पता लगा कि ये जो लेबर प्रोडक्टिविटी थी, अब चूंकि लेबर का जो ग्रोथ रेट है वो तो 1.5% ही है, कांस्टेंट है, उसी स्पीड से वो ग्रोथ हो रही है लेबर्स की, तो उनकी प्रोडक्टिविटी में कमी आ गई थी। यानी कि 1970s में जो 2% प्रोडक्टिविटी थी वो 1980s में 1% हो गई थी। यानी कि 1% की जो कमी यहां पर अपन देख रहे हैं वो कमी लेबर प्रोडक्टिविटी की वजह से हुई थी, ना कि आउटपुट की वजह से। यानी growth rate of output constant ही रहा इन 10 सालों में। ये एक फाइंडिंग थी कैल्डोर की, यानी कि growth rate of output and labour force, ये लेबर फोर्स है, ग्रोथ रेट ऑफ लेबर जहां लिखा है मैंने, ये लेबर फोर्स है एक्चुअली। तो growth rate of output and labour force are constant. अगर ये लेबर फोर्स कांस्टेंट नहीं है, ये बहुत बढ़ रही है, तो ये प्रोडक्टिविटी में फर्क आ जाएगा, तो हो सकता है ग्रोथ रेट में भी फर्क आ जाए। और अगर कांस्टेंट नहीं है, घट रही है, तो भी प्रोडक्टिविटी और घट जाएगी। अभी तो एक ही परसेंट घटी है, फिर और फर्क पड़ेगा आउटपुट पर।
तो ये दोनों ही कांस्टेंट हैं, ऐसा उन्होंने फाइंड किया। और एक और बात कि ग्रोथ रेट जो आउटपुट की है वो ज्यादा होगी growth rate of labour force से, तभी तो प्रॉफिट होगा ना। अगर आपका आउटपुट लेबर की फोर्स से ज्यादा आएगा तभी तो आप लेबर को कुछ दोगे, फिर प्रॉफिट में कुछ जाएगा, फिर इन्वेस्टमेंट होगा। अगर वो उससे कम आ गया तो फिर तो सब कुछ आपका लेबर में ही चला जाएगा। तो ये ग्रोथ रेट ऑफ आउटपुट का परसेंट हमेशा ज्यादा होगा। ये दोनों कांस्टेंट तो हैं, मगर देखिए ग्रोथ रेट ऑफ आउटपुट 1970s में, 1980s में इससे ज्यादा है ग्रोथ रेट ऑफ लेबर से, इसलिए यूएसए की इकोनॉमी ग्रो की उस समय। सेकेंड पॉइंट था the growth rate of capital stock is fairly constant, ठीक है, लेकिन greater than the growth rate of labour force. अच्छा, ग्रोथ रेट होती क्या है ये मैंने पिछले वीडियो में बताया है, वो देख लीजिए आप। एक बात और है, अगर आप एम एल झिंगन से पढ़ रहे हैं तो उसमें के डॉट को उन्होंने D K by D T upon K दिया है, यानी कि ग्रोथ रेट ऑफ कैपिटल को उन्होंने इस तरीके से नहीं लिया है। ग्रोथ रेट ऑफ कैपिटल होता यही है, मतलब ऊपर होगा क्या, डेरिवेटिव ऑफ कैपिटल, और नीचे होगा कैपिटल। ऊपर क्या होगा, D K by D T upon K. तो D K by D T को मैं के डॉट मानता हूं, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है, वो मैंने मैटर कहीं और से लिया था, ये मैं एम एल झिंगन से ले रहा हूं। और एम एल झिंगन में K dot equal to D K by D T upon K लिया है इन लोगों ने। ये सब लेने का तरीका है, कुछ हो सकता है उसमें किस तरीके से उन्होंने लिया आई डोंट नो, लेकिन हम यहाँ पर जो ले रहे हैं, आप कंफ्यूज मत होना बस। हम यहाँ पर जो ले रहे हैं उसका मतलब यह है कि ऊपर वाला टर्म है D K by D T और नीचे वाला टर्म है केवल के। ऐसे यहाँ पर यह है D L by D T. Time के हिसाब से जब हम लेबर को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वो कहलाता है rate of change of labour, और जब हम उसको टोटल लेबर से डिवाइड कर देंगे तो ग्रोथ रेट ऑफ लेबर होगी। ऐसा मैंने पिछले वीडियो में बताया है। तो यहां पर इस सेकंड वाले STYLIZED FACTS के हिसाब से ग्रोथ रेट कैपिटल स्टॉक की ज्यादा होगी लेबर स्टॉक के मुकाबले, और इसी के साथ कैपिटल लेबर का जो रेशियो है वो बढ़ेगा टाइम के साथ साथ, यानी कि पॉजिटिव होगा। अब देखिए यूएसए में 1917 और 80s में जो डेटा लिया गया उसमें ग्रोथ रेट कैपिटल स्टॉक का बिल्कुल कांस्टेंट था। कितना था? 3.3% पर एनम था, ठीक है, कैपिटल स्टॉक का। और इसी के साथ लेबर फोर्स का जब लिया गया तो वो भी स्टॉक स्टडी था, करीब करीब 1.5% पर एनम था। मतलब, मतलब ये कम है, ये ज्यादा है। कैपिटल स्टॉक का growth rate K dot upon K ज्यादा है एल डॉट अपॉन एल से, बिल्कुल सही आया।
और जब ऊपर वाला टर्म ज़्यादा होता है नीचे वाले से, यानी कैपिटल ज़्यादा होता है लेबर से, और बढ़ भी रहा है वो उसी तेजी से, तो इसका मतलब है कि कैपिटल लेबर रेशियो भी बढ़ेगा और पॉजिटिवली बढ़ेगा, क्योंकि ऊपर वाला टर्म ज़्यादा बड़ा है लेबर से। यानी कि ये प्रूफ हो गया कि K dot upon K is greater than L dot upon L, और ये वाला टर्म के अपॉन एल यानी कि कैपिटल लेबर रेशियो भी पॉजिटिव रहेगा टाइम के हिसाब से। थर्ड, इन्होंने जो STYLIZED FACTS लिया था उसके अनुसार growth rate of capital stock और growth rate of real output ये दोनों सेम होंगे, ताकि कैपिटल आउटपुट का रेशियो कांस्टेंट रहे टाइम के हिसाब से। And shows no definite trend over time, मतलब टाइम के हिसाब से ट्रेंड ऐसा ही चलेगा ऐसा जरूरी नहीं है। यानी कि के डॉट अपॉन के, इसको हम क्या बोलेंगे, ग्रोथ रेट ऑफ कैपिटल, और यह है ग्रोथ रेट ऑफ आउटपुट, ये दोनों बराबर होंगे, दोनों का ग्रोथ एक ही स्पीड से बढ़ेगा, ऐसा KALDOR ने फाइंड किया था। और इसी के हिसाब से कैपिटल और आउटपुट का रेशियो भी कांस्टेंट रहेगा। अरे भाई, जब दोनों एक ही स्पीड से बढ़ रहे हैं तो कांस्टेंट ही आएगा ना। देखो क्या उन्होंने निकाला, नाइनटीन एटीज़ में निकाला। अब यहां पर हम 70 और 80 के बीच का डेटा नहीं ले रहे हैं, एटीज़ का ले रहे हैं, आगे का ले रहे हैं। तो यहां पर growth rate of capital stock था 2.5% और ग्रोथ रेट ऑफ आउटपुट कितना था, 2.5%। जैसा कि मैंने आपको बताया है फर्स्ट वाले पॉइंट में कि ग्रोथ रेट ऑफ आउटपुट 3.5 से घट के कितना हो गया था, 2.5% हो गया था, और उस समय कैपिटल स्टॉक का भी ग्रोथ रेट 2.5% हो गया था। इसका मतलब है K dot upon K equal to Q dot upon Q. Jhingan में लिखा है K dot equal to Q dot, क्योंकि वो इस पूरे को के डॉट मान रहे हैं और इस पूरे को क्यू डॉट मान रहे हैं, मगर वो लिख रहे हैं ऐसा कि K dot equal to D K by D T upon K, इस तरीके से ले रहे हैं। तो मतलब यह है कि कंफ्यूज मत होइएगा आप। तो ये दोनों तो कांस्टेंट आए, और जब ये, ये दोनों कांस्टेंट हैं तो चाहे जितनी स्पीड से बढ़ें दोनों एक जैसे ही बढ़ेंगे, तो ये जो रेशियो है कैपिटल आउटपुट का ये भी कांस्टेंट आएगा। और फोर्थ वाला STYLIZED FACTS ये था कि profit rate defined as the ratio of profit to the capital stock is fairly constant, यानी कि प्रॉफिट और कैपिटल स्टॉक का जो रेशियो है वो भी कांस्टेंट होगा। कैसे? पी अपॉन के यानी प्रॉफिट और कैपिटल का रेशियो और कैपिटल और आउटपुट का रेशियो, ये दोनों देखे गए कांस्टेंट, और ये दोनों जब कांस्टेंट हैं तो प्रॉफिट का आउटपुट से जो रेशियो है वो भी कांस्टेंट आएगा। क्यों? देखिए ये जो वेजेस हम देते हैं लेबर को वो किसमें से देते हैं, जो हमारा आउटपुट आता है उसमें से।
उसमें से क्या होता है, हम प्रॉफिट हटा देते हैं, जो हमारा आउटपुट आया है, जो हमको इन्वेस्ट करना है, हमारी सेविंग्स ही इन्वेस्टमेंट बन जाती हैं। तो हम उसमें से जब प्रॉफिट को निकाल देते हैं तो हमको पता लगता है कि हम वेजेस कितना बांटेंगे। तो अगर हमको प्रॉफिट का रेशियो पता है तभी तो हम वेजेस का रेशियो भी कंफर्म कर पाएंगे। यानी नेशनल आउटपुट में जो वेजेस का शेयर है वो कांस्टेंट होगा। और ये कब कांस्टेंट होगा? जब प्रॉफिट का आउटपुट में जो शेयर है वो कांस्टेंट हो। तो अगर कैपिटल आउटपुट का रेशियो कांस्टेंट है तो वेजेस और प्रॉफिट का रेशियो भी कांस्टेंट होगा। ये कुछ STYLIZED FACTS थे जो उन्होंने उस समय फाइंड किए थे 1980s में, 1970s और 1980s के बीच में। और कैपिटल आउटपुट का रेशियो कांस्टेंट रहे, ये जो के अपॉन क्यू है ये कांस्टेंट रहे, क्योंकि अगर एक कांस्टेंट है तभी आप वेजेस और प्रॉफिट्स को भी कॉन्स्टेंटली दे पाओगे, यानी कि प्रॉफिट आउटपुट रेशियो भी कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये कुछ उन्होंने STYLIZED FACTS दिए थे जो मैं आपको बताना चाह रहा था। That's it, thank you.